नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल present tv के एक और नए वीडियो पर। दोस्तों, पेंशन से जुड़ी एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है। ये खबर है केंद्र सरकार को दबाव में लाने के लिए 2024 तक कई बार हो सकता है भारत बंद, बन रही है मजबूत रणनीति। दोस्तों, खबर को विस्तार से जानेंगे, उससे पहले सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं खबर को विस्तार से। केंद्रीय कर्मचारी संगठन पुरानी पेंशन बहाल करने और निजीकरण को रोकने सहित अन्य मांगें पूरी कराने के लिए सरकार पर चारों तरफ से दबाव डालने की रणनीति बना रहे हैं। अगर उनकी यह रणनीति कामयाब रहती है तो 2024 के लोकसभा चुनाव तक कई बार भारत बंद हो सकता है। केंद्रीय कर्मियों के विभिन्न संगठनों, सियासतदानों के साथ मिलकर अपने आंदोलन को गति देंगे। विपक्ष को साथ में लाने के प्रयास हो रहे हैं। All India bank employees association के महासचिव सी एच वेंकटचलम और अखिल भारतीय रक्षा कर्मचारी महासंघ के महासचिव श्री कुमार के अनुसार सरकार निजीकरण की नीति पर चल रही है, यह देश हित में नहीं है। फायदे में चलने वाले सार्वजनिक उपक्रमों को बेचा जा रहा है। सरकारी विभागों में पहली जनवरी यानी कि फर्स्ट जनवरी 2004 के बाद पेंशन बंद कर दी गई है। बतौर श्री कुमार इस आंदोलन में अब विभिन्न राज्यों के कर्मचारी संगठन में भी शामिल हो रहे हैं। तो दोस्तों, ये साफ-साफ रणनीति समझ में आ रही है कि यदि पेंशन जो बहाल नहीं की जाती है और जो ये निजीकरण का काम चल रहा है ये नहीं रोका जाता है तो 2024 तक कई बार भारत बंद का ऐलान हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी आज की खबर। यदि आप लोगों को ये खबर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।